असलाम अलेकूम, वेलकम बाक तो माई यूट्यूब चैनल, अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब तो माई चैनल और अगर आप लोगों ने अल्रेडी सब्सक्राइब किया है तो मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ, आज एक बहुत ही इंट्रस्टिंग व यह होते हैं और मैं बहुत सालों से यह डियोडरेंट यूज कर रही हूं अपने बच्चों के लिए अपने घरवालों के लिए बनाती हूँ, तो मैंने सोचा क्यूं ना आप लोगों के साथ यह शेयर करूं, और आप लोगों के साथ मिल्कई इस दफा बना लूँ, मेरा भ होते हैं जब मैं आपको बताऊंगी तो आप कहेंगे ओ यह तो बहुत ही सिंपल है तो हमारे किचन में मौझूद है और इंग्रीडियंट्स सुनके भी आप कहेंगे कि यह तो वाक़ी के लिए बहुत सेफ हैं तो आईए बनाना शुरू करते मैं आपसे पहले शेयर करती हूं वह चीजें जो इसके लिए मैं चाहिए होंगी सबसे पहले इसके लिए हम लेंगे कॉन्टिटी जादा बनानी है मुझे अपनी बेटियों के लिए भी बनाना है अपने लिए भी बनाना है तो ये मैं लोंगी चार टेबल स्पून सबस्टार करें इसी तरह से दूसरा जो हमारा में इंग्रीडियंट है जिस तरह एक एक ड्रामे में हीरो हरोिन होते है तो हमारा में इंग्रीडियंट है बेकिंग सोडा ये भी हम हम 4 tablespoons लेंगे, 1, 2, 3, 4, अब इसे हम मिक्स करेंगे और इसमें जो clumps बगरा होंगे उनको थोड़ा सा स्मूथ करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे coconut oil, बॉल हम डालेंगे 8 tablespoons, लुख बस कि अब हम इसे मिक्स करते हैं और मिक्स करके आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाते हैं जी नाजरेन यह हमारा होम मेड डियोडरन तयार हो गया है और इसे लगाने के बाद गैरेंटेड 24 से 48 घंटे तक अगर आप नहाने के बाद इसे लगाते हैं तो आप से किसी किसम की बाड़ी स्मेल नहीं आएगी यह गैरेंटेड है और यह सेफ है आपकी स्किन भी खराब नहीं करेगा इसमें सारे नैचरल इंग्रीडियंट्स हैं जरूर ट्राइ करें और अगर आपको मिक्सिंग के दौरान इसकी कंसिस्टेंसी पतली या थोड़ी सी थिक लगती है तो आप इसमें थोड़े से इक्वल इंग्रीडियंट कॉर्ण फ्लार और बेकिंग सोडा मिक्स कर सकते हैं अगर थिक लगती है तो थोड़ा सा कोगनट ओई अपने ही साब से मिक्स कर सकते हैं लेकिन ये इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इन दी एंड क्योंकि और जब आप इसे रखेंगे तो हो सकता है मौसम बदलने के बाद थोड़ा सा ओईल उपर आजाए तो उस पे आपने क्या करना है इसको थोड़ा सा हिला के और उसके बाद आपने इसको यूज करना है आईए इसे जार्स में फिल करते हैं ये एक मेरा है और बाकि मेरी बेटियों के हैं बिसमिल्ला ये स्टेप ऑप्शनल है चुँके मुझ मिक्स करने के बाद इसमें आड करने या कोई नैच्रल पर्फियूम हो तो उसके एक दो ड्रॉप्स आप एड कर सकते हैं तो वह आप मिक्स करने अगर आप इसे ऐसे भी यूज करें तो ये बिल्कुल नैच्रल है आपके आपकी बॉड़ी से किसी किसम की स्मेल नहीं इनको आप बंद करके और इनके साथ ये ये थी मेरी होम मेरे डियोडरन की रेसिपी उमीद है आपको पसंद आई होगी ज़ूरूर ट्राइट की कीजिएगा और अलाहाफेज अपना बहुत ख्याल रखेगा और दू सब्सक्राइब तो मैं चैनल और इफ यू लाइक वीडियो प्रेस्ट लाइक बटन और अलाहाफेज